अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। 1.5 का जो लास्ट inverse method वाला जो क्वेश्चन था, इनवर्स निकालना था, वो हमने नहीं था किया। ठीक है, वो इसलिए नहीं था किया क्योंकि 1.6 में यही चीज़ रिपीट हो रही है। हम inverse method करेंगे। क्वेश्चन नंबर वन है 1.6 का, कि वही क्वेश्चन हमने inverse method से करना है और यही क्वेश्चन हमने cramer's rule से भी करना है। मैंने कोई एक क्वेश्चन लिया है, पहले इसको हम मैट्रिक्स में लिखेंगे। मैट्रिक्स फॉर्म में जब लिखेंगे तो हम इनके कोफिशिएंट्स लिखेंगे। इसका कोफिशिएंट क्या है टू, इसका कोफिशिएंट सिक्स है, इसका कोफिशिएंट क्या है वन, इसका कोफिशिएंट फाइव है। नेक्स्ट कॉलम में जो है वो एक्स वाई आएगा, इक्वल है थ्री वन के। अगर मैं लेट करूँ ये ए के इक्वल है, ये एक्स के इक्वल है और ये बी के इक्वल है, और एक्स इक्वल आएगा ए इनवर्स ऑफ बी के। जब भी मैट्रिसेस में कोई भी वैल्यू यहाँ से दूसरी जानिब मूव करती है इक्वल की दूसरी तरफ, तो ये इन्वर्स में चेंज हो जाता है। अगर ये ए एक्स की इधर वाली साइड पर है तो इक्वल की दूसरी साइड पर जाकर भी इधर वाली साइड पर ही रहेगा। अब यहाँ पे पहले हम ए का इन्वर्स निकालेंगे। ए का इन्वर्स इक्वल होता है adjoint of A divided by A का डिटर्मिनेंट। जब भी सवाल सोल्व करना है सबसे पहले हमने ए का डिटर्मिनेंट निकालना है। अगर ए का डिटर्मिनेंट ज़ीरो के इक्वल आ गया तो क्वेश्चन फर्दर सोल्व नहीं होगा। ठीक है, ए क्या है यहाँ पे two six one five, ten minus six equal है फोर के। एडजॉइंट निकालेंगे हम, एडजॉइंट ऑफ ए इक्वल आएगा। जब भी एडजॉइंट निकालते हैं ये दोनों वैल्यूज़ आपस में इंटरचेंज होती हैं, फाइव टू, और ये जो है इनका साइन चेंज होता है, माइनस वन माइनस सिक्स। हमारे पास इन्वर्स इक्वल आएगा one over four, five minus one minus six two. अब हमने एक्स निकालना था, एक्स किसके इक्वल था, ए का इन्वर्स इंटू बी के। वैल्यूज जब पुट करेंगे हम यहाँ पे, ए के इन्वर्स की वैल्यू क्या है five minus one minus six two है, और बी की वैल्यू हमारे पास थ्री और वन है। तब इनको हम आपस में मल्टीप्लाई करेंगे तो मल्टीप्लाई करने पर हमारे पास जो first row first column fifteen minus one, second row first column minus eighteen plus two. जब इनको सोल्व करेंगे तो x जो है हमारे पास इक्वल बनेगा फोर्टीन ओवर फोर और सिक्सटीन ओवर फोर। इस तरह हमारे पास x इक्वल बन जाएगा सेवन ओवर टू और सॉरी यहाँ पे माइनस आएगा, माइनस फोर। ये ऊपर वाली वैल्यू हमारे पास x के इक्वल, नीचे वाली वैल्यू हमारे पास y के इक्वल। अगर यही वाला क्वेश्चन हम जो है वो cramer's rule से करेंगे। cramer's rule में हमने पहले इसको मैट्रिसेस में कन्वर्ट किया, मैट्रिसेस में कन्वर्ट करने के बाद हमने इसको नाम दे दिया ए, एक्स और बी। ठीक है, ए का डिटर्मिनेंट निकालेंगे सिमिलरली वैसे ही जैसे हमने पीछे निकाला था डिटर्मिनेंट, वो फोर आएगा। उसके बाद हम निकालेंगे ए एक्स। ए एक्स क्या है कि जो ए की वैल्यू है हमने वो छोड़ देनी है, ए के अंदर जो एक्स की वैल्यू हमने वो छोड़ देनी है, एक्स की जगह हमने जो सा वो बी की वैल्यू लिखनी है। ठीक है, यहाँ पे एक्स की वैल्यू क्या थी, टू और सिक्स, इसकी जगह हमने थ्री और वन लिखेंगे। ठीक है, क्रॉस मल्टीप्लाई करने के बाद इसका आंसर फोर्टीन आएगा। जब ए वाई निकालेंगे तो हम वाई वाली वैल्यू छोड़ेंगे, वाई वाली वैल्यू की जगह हम बी की वैल्यू लिखेंगे थ्री और वन। थ्री और वन लिखने के बाद जब हमने डिटर्मिनेंट निकाला इसका माइनस सिक्सटीन आया। एक्स इक्वल होता है ए एक्स ओवर ए का डिटर्मिनेंट और वाई इक्वल है ए वाई ओवर ए का डिटर्मिनेंट। ठीक है, इनको आपस में डिवाइड करेंगे सेवन ओवर टू, इनको आपस में डिवाइड करेंगे तो माइनस फोर। अगर देखें तो ये प्रीवियसली जो हमने inverse method किया है उसी के सेम जोन सा है ये वाला क्वेश्चन का जोन सा वो आंसर आया। एक्स की वैल्यू भी वही आई है और वाई की वैल्यू भी वही आई है।